नमस्कार, राजनीतिक चर्चा में आपका स्वागत है और बात करते हैं लोकसभा चुनावों की। तो लोकसभा चुनावों का बिगुल बज चुका है और हर नेता अपनी अपनी तैयारियों में जुट चुके हैं। और बात करते हैं जम्मू कश्मीर की राजनीति की, तो इस समय जम्मू कश्मीर की जो दो मेन सीटें हैं, उधमपुर वाली और जम्मू वाली, उधमपुर कठुआ लोकसभा क्षेत्र से एक बार फिर डॉक्टर जितेंद्र सिंह मैदान में उतरे हैं और जम्मू लोकसभा सीट से जुगल किशोर शर्मा को ही उतारा है। और देखते हैं क्या इस बार जे हैट्रिक बनाएंगे। दो दो बार पहले जे एमपी बन चुके हैं और डॉक्टर जितेंद्र सिंह को दो बार केंद्रीय मंत्री का पदभार भी मिल चुका है और अब की बार क्या जे हैट्रिक बनाएंगे। और दूसरी ओर जम्मू कश्मीर में इस समय जो हलचल है वो विधानसभा चुनावों को लेकर भी है। कहा जा रहा है कि हो सकता है कि साथ साथ में ही लोकसभा चुनावों के साथ साथ ही विधानसभा के चुनाव भी देखने को मिल जाएंगे और उनके साथ पंचायती चुनाव, क्योंकि इस समय पंचायती चुनाव भी बेहद ज़रूरी हैं। हो सकता है सरकार द्वारा इलेक्शन कमीशन जो है वो पहले लोकसभा चुनाव करवाने के बाद विधानसभा और पंचायत चुनाव एक साथ हो सकते हैं। तो इस समय राजनीतिक चर्चा का बड़ा गर्म माहौल जम्मू कश्मीर में बन चुका है। हर कोई नेता अपने अपने क्षेत्र में जुट चुके हैं और इस समय जो एक चर्चा जो चल रही है चौधरी लाल सिंह, जो कि उनके ऊपर एक अटकलें लगाई जा रही थी कि वह बीजेपी में शामिल हो सकते हैं, पर उनकी ओर से कोई ऐसी प्रतिक्रिया नहीं आई जिससे पता चल सके कि चौधरी लाल सिंह भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं और क्या वो इस समय बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। तो इसके ऊपर भी बड़ी चर्चा चल रही है कि हो सकता है चौधरी लाल सिंह भी लोकसभा चुनाव में उतरेंगे और डॉक्टर जितेंद्र सिंह के प्रतिनिधि के रूप में चुनाव लड़ सकते हैं। इसके ऊपर बड़ी विशेष चर्चाएं चल रही हैं। अब तो जो आने वाला समय ही बताएगा कि जम्मू कश्मीर की राजनीति में क्या हलचल पैदा होगी, क्योंकि इस समय राजनीति का गर्मा गर्म माहौल शुरू हो चुका है और पंचायती चुनाव हों या विधानसभा चुनाव हों, लोकसभा चुनाव हों, और जम्मू कश्मीर की राजनीति एक विशेष महत्व रखती है और जल्दी ही आपको चुनावी दंगल देखने को मिलेंगे। चुनावों के साथ साथ आपका मनोरंजन भी होगा, क्योंकि लोकसभा चुनाव विशेष महत्व रखते हैं लोगों के लिए। तो देखते हैं इस बार क्या एक बार फिर डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जुगल किशोर शर्मा संसद भवन पहुंचेंगे और भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या तीसरी बार भी देश का नेतृत्व करेंगे, क्योंकि सीएम की कुर्सी पर उन्होंने हैट्रिक बनाई है और अब बारी है पीएम की कुर्सी की। तो देखते हैं क्या इस बार भी वह हैट्रिक बनाएंगे। तो ये जनता तय करेगी कि इस बार किसे चुनना है और किसकी सरकार किसे सत्ता में लाना है, इसका फैसला तो जनता जनार्दन करेगी। तो देखते रहिए चुनावी गर्मा गर्म माहौल और करते रहिए मनोरंजन। आपको हर पल पल की अपडेट चुनावी माहौल की मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़े रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।